बिहार में कई बड़े केंद्र प्रायोजित प्रोजेक्ट चल रहे हैं। माना जा रहा है कि Nitish kumar के महागठबंधन के साथ नई सरकार बना लेने के कारण इन महत्वपूर्ण योजनाओं पर इसका असर पड़ सकता है। बिहार में महागठबंधन की सरकार बन गई है। पहले जब बिहार में एनडीए की सरकार थी तो जेडीयू और बीजेपी के लोग डबल इंजन की सरकार कहते नहीं थकते थे, लेकिन अब डबल इंजन की सरकार नहीं है। ऐसे में कई बड़े प्रोजेक्ट पर इसका असर पड़ना तय माना जा रहा है। बिहार में एक्सप्रेसवे, कई नेशनल हाईवे पर काम आगे बढ़ रहा था। गंगा नदी पर भी नए पुल बनाने की तैयारियाँ चल रही थी, लेकिन अब माना जा रहा है कि अब इन तमाम योजनाओं पर इसका असर पड़ेगा। हालाँकि बिहार में केंद्र सरकार के कई बड़े प्रोजेक्ट पर काम शुरू होने वाला था, जिसमें प्रधानमंत्री पैकेज के तहत भी योजना है और नए प्रोजेक्ट भी हैं। हाईवे के कई प्रोजेक्ट मिलने वाले थे। हजारों करोड़ की योजना जिस पर बिहार के लोगों की नज़र थी, उसका क्या होगा ये एक बड़ा सवाल है। तो वहीं दूसरी ओर यह भी चिंता सताने लगी है कि कहीं उन योजनाओं पर ग्रहण न लग जाए। आपको कुछ बड़ी योजनाओं के बारे में बताते हैं जिस पर एनडीए सरकार के गिरने के बाद असर पड़ सकता है, जिसमें औरंगाबाद के आमद से दरभंगा तक 5000 करोड़ से अधिक की लागत से बिहार का पहला एक्सप्रेसवे बनाना है, इस पर असर पड़ सकता है। वहीं गोरखपुर से सिलीगुड़ी तक 520 किलोमीटर लंबे ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे, इसमें सबसे अधिक 416 किलोमीटर बिहार में निर्माण होना था। 17,900 करोड़ की लागत से 470 किलोमीटर में बनने वाले पटना कोलकाता एक्सप्रेसवे पर भी इसका असर पड़ सकता है। इसके साथ ही और कई योजनाओं पर इसका असर पड़ सकता है, जिसमें आरा बक्सर हल्दिया बलिया तक ग्रीनफील्ड कॉरिडोर 2200 करोड़ की लागत से जेपी सेतु के समानांतर सिक्स लेन गंगा नदी पर पुल का निर्माण, पटना में मेट्रो का निर्माण कार्य चल रहा है और पटना रिंग रोड का निर्माण, जिसमें एलिवेटेड रोड और भी निर्माण करना है। जल संसाधन विभाग की ओर से कोसी मेची नदी पर जल योजना, जिसमें 60 प्रतिशत भारत सरकार और 40 प्रतिशत बिहार सरकार के सहयोग से काम शुरू होना था, उसकी भी तैयारी चल रही है। इन सब के अलावा कई नदियों को जोड़ने की योजना पाइपलाइन से थी, उस पर भी ग्रहण लग सकता है। वहीं पटना में बिहटा में नया एयरपोर्ट बनना है, जमीन को लेकर मामला फंसा हुआ है। जब डबल इंजन की सरकार थी तो उम्मीद थी कि इस पर जल्द काम शुरू होगा, लेकिन अब जब महागठबंधन की सरकार में इस पर जल्द फैसला होने की उम्मीद कम ही बताई जा रही है। इन सब के अलावा बिहार में नए एयरपोर्ट का भी विस्तार होना था, तो उन सब पर भी असर पड़ सकता है। दरभंगा एयरपोर्ट का विस्तार, पूर्णिया सहित कई स्थानों पर नए एयरपोर्ट बनाने हैं, जिसमें अब और देरी होगी। उद्योग के क्षेत्र में खासकर लघु सूक्ष्म उद्योग को लेकर केंद्र सरकार ने कोविड 19 में कई घोषणाएँ की थीं और उसका लाभ बिहार को मिलने वाला था। बिहार के उद्योग मंत्री के रूप में शहनवाज हुसैन ने कई तरह के प्रयास भी किए थे, लेकिन अब सरकार बदल गई है तो उद्योग के क्षेत्र में भी असर पड़ना तय माना जा रहा है। वहीं मनरेगा, प्रधानमंत्री आवास योजना की समय पर राशि नहीं देने की शिकायत डबल इंजन की सरकार में भी थी। ऐसे में यह समस्या और बढ़ना तय है। ऐसे समय में बिहार में महागठबंधन की सरकार बनाने के बाद केंद्रीय योजनाओं में कटौती के सवाल पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि मैं अभी इस पर कुछ नहीं बोलूंगा, नियम कानून तो सबको मालूम है। सीएम नीतीश की बातों से साफ था कि वे भी इन परियोजनाओं को जल्द से जल्द धरातल पर उतारने को लेकर चिंतित हैं।
जब पिछली सरकार नहीं रही तो इसका असर तो पड़ेगा। डबल इंजन की सरकार में जितनी सहूलियत के साथ प्रोजेक्ट मिल जाते थे, अब उसमें दिक्कतें भी आएंगी। आर्थिक विशेषज्ञों की बात करें तो केंद्र सरकार का इंजन तो काम कर रहा है, लेकिन बिहार सरकार का इंजन बार बार फेल हो जा रहा है। बिहार में फिर से लालू जमाने का व्यवसाय लाने की कोशिश हो रही है। अरविंद सिंह जो कि बीजेपी प्रवक्ता हैं, बिहार में जो केंद्र सरकार के प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसमें बिना राजनीति के केंद्र सरकार आगे भी उसी तरह से सहयोग करेगी, हमें इस बात की पूरी उम्मीद है। वहीं अगर अरविंद निषाद की बात करें जो कि जदयू के प्रवक्ता हैं, तो उनका कहना है कि डबल इंजन में ट्रबल ही ट्रबल था और इसलिए यह सरकार बनी है। डबल इंजन की सरकार में तो बिहार को विशेष राज्य का दर्जा भी नहीं मिला, पटना विश्वविद्यालय को सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा नहीं मिला। हम बिहार के हक की लड़ाई लड़ेंगे और लोगों को दुखी नहीं होने देंगे। जब डबल इंजन की सरकार थी तो जेडीयू और बीजेपी के लोग दावा करते थे कि बिहार को मदद मिल रहा है। कोविड 19 में भी मुख्यमंत्री ने कई बार कहा कि केंद्र से पूरा सहयोग है, लेकिन सच्चाई यह है कि डबल इंजन की सरकार रहते हुए भी बिहार नीति आयोग की रिपोर्ट में गरीबी से लेकर कई सेक्टर में देश में पिछले पायदान पर ही बना रहा। ऐसे में जब अब डबल इंजन की सरकार नहीं है तो कई पुराने और नए प्रोजेक्ट पर ग्रहण तो लगेंगे ही। साथ ही केंद्र से जो सहयोग मिलने की बात है वह भी पहले की तरह मिलती है या नहीं, यह देखने वाली बात होगी। लेकिन इन सब राजनीतिक उथल पुथल में कहीं ना कहीं नुकसान जो होगा वो तो बिहारवासियों का ही होना है।